And here it is the border check post of Maharashtra and Gujarat Officially Red Bull is stepping out of Maharashtra for the first time गाड़ी ऐसे नहीं ऐसे चलती है वो चेस में जैसे उंट चलते है न वैसे चलती है हिंदुस्तान के पश्चिमी छोर पर गुजरात में एक बंजर जमीन पर कुद्रत का एक नायाब करिश्मा हर साल नए सिरे से जनम लेता है और हर साल वो नजारा देखने उस यगा को उस हसीन अनुभों को महसूस करने दुनिया भर से लाखों लोग कच्की और आते हैं और जब वो यहाँ से वापस जाते हैं एक बात जरूर कह जाते हैं कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा जब वो यह जब देखा जाए बाते हैं अवर इस वाजार नहीं देखा जब लागया और जाला हो गाया और जाला हुने तक आपन्वेल मतलब 40 ओर किलमिटर का राइड हो चुका है अपना अपना अपनी रिजन वाइड बाइड बाइड स्टार्टिं अर्ली मॉर्निंग श्पेशली विल्लॉग कि अंदेरे में कुछ नहीं नहीं दिखा पाते वेल निवेल अनाद फ्रेश न्यू राइड है स्टार्टेड रेड बूल की पहली इंटरस्टेट राइड इससे पहले जो राइड की मराठवाडा की इट वोज विनिन महाराष्ट्रा अभी हम जाएंगे रन ओफ कच्छ क्या बात है 2018 के जैन्यूरी में किया था रान ओफ कच्छ नुमिनार पे उस ताम पे प्रियांका साथ में ती आज वो नहीं है लेकिन आज कम से कम 10 बारा और लोग अपने साथ होने वाले जैसे उस ताम पे थे थे तो लिए तो एक्विक्ली रिच रिच्ट रिच्ट रिच यह राइड पाच दिन का होने वाला है आज चूजडे नाइन फैब हम निकले है आज जाना है अपने को यहां से वडोद्रा तक कल हम पहुचेंगे रन ओफ कच में और 12 को फ्राइडे को हम वहां से वापस निकलेंगे और 13 की साटेड़े की इवनिंग को घर पहुचेंगे सो यह है प्लान आज का अपना राइड है अल्मोस्ट साढ़े 400 किलोमेटर का घर से वडोद्रा तक जितना भी जल्दी निकलो वरकिंग डे का ट्राफिक तो लगना ही है अभी तूर्बे से थाने क्रॉस करने में गया अदा गंटा फिर भी ठीक है राइड नाव यह रीचि और फांटन होटल से निकल चुका है अभी तक पाच राइडर्स गैदर हो चुका है अभी और दो एड़ फोंगे वसाई में अभी नेक्स्टॉप इस वसाई अभी 20 किलोमेटर स्रॉम यह लेकिन जब यहां से चुटेंगे तब फांटन होटेल का सिगनल अभी तब्स घूनिए इन वसाई नाचेनल यू वचिंटेंगे तब लॉट्टेंगे तो अब इस अब व्लॉटेंगे आपको एक ऊपर एक टेल बैग लगा के अलाया हूं इधर तक ज़िआ थाए इसको देना था बाइग अल्मोस एंटार यह तर तक बाइड़ बेवे अ तो let's introduce yourself Okay I'm Sandeep from Gear Flick Gear Flick Okay Hi Nilesh Hey What about you? जन्यपुराना ये क्रॉप होने वाला है? जन्यपुराना मेरा देबी है काउंटी किलोमेटर Seriously? Yes, yes क्या बोलतो मेरा देबी है जर्डाना आएगा अभी नाम इजेल करनन बाक्ती है अच्छा तुम्ही पर कॉंपिटिशन में गया था है यह चिटींगा यह रहा है यह तो नामी ब्रैंड है अभी यह सारे चैनल के नाम यह पर नीचे तो आपने देखे होंगे आपको मिल जाएगा लेकिन सबसे पहले अपने वीडियो पूरे देखो बाद में वाकी चैनल पर जाओ अभी यहां से निकलेंगे अल्मोस्ट सेवेंटी और किलोमेटर्स और राइडर्स का अट्डा वही पर रूखिए के लिए तो अभी फिलाल यहां से निकलते हैं चलो ग हां भगम यह रेकॉर्ड करतो है अभी तक टीम कितना बन गया एक दो थीन चार पाच योगी विल बी जॉइनिंग छे आजिंक्या इस अल्रेडी वेटिंग एट विरार साथ टीम इस बिल्दिंग अप एर्स वन मोर मेंबर आजिंक्या इस यह यह कल्यांट से अभी यहां अभी विरार में जॉइन के हमें अभी इनका इंट्रोडक्शन आहूरा में पॉच के अभी ज़स्ट है ब्रेक्फर्स्ट हियर अहूरा का स्पेशल खीमा पाओ अज पहली बार ट्राय किया एक्चुली मैं कभी खीमा खाता नहीं हूं लेकिन येस आई लवड इट बहुत सही है इधर का टेस्ट पहली बार खाया एंड आम इन लब विट पीछले 10 मिनिट यहा है मतलब सारे यूटिवर्स एक साथ होते है ना वहाँ पे संदीप सर्शूट कर रहे है इधर बाइद अजिंक्या आपका इंट्रेक्शन हुआ नहीं था ओ अभी गुजरात बॉर्डर इस जास 10 किलोमेटर्स अपना रेड बूल पैरी बार स्टेट क्रॉस करने वाला है 65- 70 किलोमेटर्स में जाके फिर से एक हॉल्ट होगा अभी के लिए यहां से निकलते हैं और गुजरात में मिलते हैं चलो अभी तक आपको ज्यादा मजा नहीं आ रहा होगा क्योंकि अभी तब माहूल नहीं बनाया ना लेकिन थोड़ा और इंतजार करो गुजरात में गुसे नहीं सिगनेचर सिनेमेडिक स्टाइल नहीं आएगा इस व्लॉग में आएगा जरूर आगे आगे देखो अभी बहुत कुछ बाकी है राइड तो अभी शुरू हुए है और यह रेट इस दे बॉड़र चेक पोस्ट ऑफ महराश्रा एं गुजरात अफिशियली रेड़ ब स्टेपिंग आउट ऑफ महराश्रा फॉर दो फॉर्स टाइम भाइक लेके दो महिने में बहुत गूम लिया मैडम अभी और बहुत गूमना बाकी भी है वैसे ऑफ्स्टेकल कॉर्स बनाया इदर अगे गुजरात में अभी अगले चार दिन गुजरात गूमेंगे जी भरके वैसे मैंने आपको ये तो बता दिया है कि हम रन आफ कट जा रहे लेकिन इस राइड के बारे में मैंने जादा कुछ बताया नहीं है अपको उसके बारे में मैं व्लॉग में बता सकता हूँ या नहीं बता सकता इसके बरे मुझे exact पता नहीं है बाकी सब सही है लेकिन वस यह एक ही रिजन है कि इस road पे ना आने को मन नहीं करता है मतलब किसी भी दिन किसी भी टाइम पर आओना ट्राफिक रहता ही रहता है देख तो दुनिया बर के सारे हेवी वईकल्स वगरा इस रोड पर चलते हैं और उसमें ये कार वाले मतलब उनको तो ऐसा लगता है कि गाड़ी ऐसे नहीं ऐसे चलती है वो चेस में जैसे उन्ट चल प्रण बराने के लिए रुके और यहां पर पावर नहीं है अब होपिंग के हाइवे पे आगे वाले पंपे वगरा मिल जाएगा इस यहां पे जो अंकल है उन्होंने बोला कि 7 km आगे वहां मिल सकता है अब ही मैं वहां पे जाके देखूंगा अभी फिलाल सब के फ्यूल फूल हो रहे और अपना खाली है खाली नहीं है कामशेत में परसो सोलापूर से आते वक मैंने फूल किया था अभी तक हाफ है मतलब मैं तो सूरत भी पहुच सकता हूं लेकिन उतना जाओंगा नहीं अभी आगे वाला पम जो इन्होंने बोला वहां पे जाके देखूंगा अभी सबका प्लान है यहां से निकल के सिधा 90 km पे सूरत बाइपास पे रुकने का लेकिन मुझे रुकना पड़ेगा आगे वह पेट्रोल बम देखने के लिए देखूंगा मूर हुआ तो रुकूंगा नहीं तो सिधा सूरत यह मुझे पता है अभी और 100 km तो आरम से है क्या क्या बनाते हैं लोग वैसे हम अभी सूरत पहुचने ही वाले हैं सम 20-25 किलोमेटर और अभी भी अपनी बाइक दो दंडी रिखा रही है मतलब अभी और कम से कम 50-60 km तो आरम से जाएगी उससे ज्यादा ही जाएगी 100 km आगे कहीं पे लंच के लिए रुकना है लेकि उसके बीच में अल्मोस्ट 50 km पे नर्मदा ब्रीज आएगा अपने को ड्रोन का एक नया अप टेस्ट करना है जुगाड बताऊंगा मैं आपको वही जाके अभी सीधा 50 km पे नर्मदा टोल पे ही रुकेंगे वैसे तो नर्मदा ब्रीज के नजारे लास्ट टाइम जब उत अन्सेट के टाइम पे यहाँ बहुचे थे और यह उसी टाइम के नजारे मैं आपको जान बुझके यहाँ इसलिए दिखा रहा हूं कि मैं चाहता हूं कि आप उस राइड को मिस करो और जाके फिर एक बार उत्तर अकंड सीरीज देखो आज मुझे जो आपको दिखाना है वो है अपने मैविक मीनी की एक नई कभिलियत यह ट्रेकिंग शॉट जी हाँ अपना मैविक मीनी अब ऑबजेक ट्रेकिंग भी कर सकता है और अगले चार-पास दिनों में जीवर के ऑबजेक ट्रेकिंग करने भी वाला है तो इस सीरीज में और यहां कि आगे की सारी मैविक मीनी अपने पीछे दोड़ेगा अपने आगे उड़ेगा और बहुत सारे ऐसे कारना में करेगा जो अभी तक वो नहीं कर पाता था वो हो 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 वड़ोधरा इस अनली 66 km लेकिन वह सब बाद में दिल की धड़कन इसे धक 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 तेज हो रही है अई शपत पहली बार फॉलो में मोड पर फ्लाइग किया मैविक मीनी में सपोर्टें नहीं है फॉलो मी मोड लेकिन जो थर्ड़ पाटी अप है लीची उसको यूज करके फॉलो मी मोड पर आप फ्लाइग कर सकते हो तो दिस अपने ड्रोन शाट के लिए एक टोटली नया परस्पेक्टिव ओपन हो चुका है जिसको हम पूरी तरह यूज करेंगे अब कि तू आर्स लेटर यू नो वाट देहाइडरेशन वस सीरियस आइमीन छे बजे हम लोग यहां पहुचे गोड़ोद्रा में अपकोस उसके बाद थोड़ा में शूट नहीं कर पाया क्योंकि गोप्रो की बैटरी डाउन हो गई थी लेकिन छे बजे यहां पहुचने के बाद जो ठंड ने पकड़ाया मुझे और थोड़ा बहुत बुखार भी आ गया था तो एक क्रोसीन लेके मैं सो गया अभी साड़े नौ बज रहे हैं अभी साड़े नौ बज रहे हैं अभी इन्वेसर का कॉल आया वो सब लोग नीचे गए थे कई गोमने के लिए तो अभी डिन है जिसमें पड़ा हुआ सब पसारा मत देखो पसारा शक्तल दुसरा के सुचतने पसारा में एक दब ऐसी फीलिंग आती है पसारा मेरी ये जो हालत हुई है उसका रीजन आपको पता नहीं होगा अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे हो क्योंकि इस्ट सब्सक्राइब के लिए हां बुझ दिया और बात में रियलाइज किया कि आरे बाइक सोलापूर में है तो मैं सुबह की ट्रेन से सोलापूर गया और तुरंत बाइक लेके वापस आ गया राइड कर दे हुए तो वह बहुत ज्यादा हेक्टिक हो गया था पूरा दिन और उ उसके बाद रात को सोया सुबह साढ़े चार बजे उठके आज राइड पे निकलाओं तो दो रात बिल्कुल नीन नी होई थी उसके वज़े से खराब होगी थी लेकिन अभी दो ठाई गंटे जो कुरूसीन खाके सोया हो ना वी दोड़ा सही लग रहा है अभी ना खाना सब को ऐसे सुष्टी आई है ना वी यहां से पाचवी फ्लोर पर उपर जाने का मन नी हो रहा है पाजी कैसा राज का दिन यही रेक्शन एक सही था ना आई जेवन को सो एक नमबर मस्ता शुक कर फाइन योगी पहुच गया किने मजे निकला और पहुचे किने मजे निकला आप लोगी पहुचे को जो बारात असा पोस्तों तो काया पास तास एणिवेज बहुत सारे नहे लोग यहां पर एड होगे लिकिन गैपी होगे अभी इंट्रोडूश कैसे कर रहा हूँ हां रूम पे चले गाए ना नी ठीकिए अभी तो सब लोग जो भी नहे अड हुए है ना वो सारे अभी सोने चले गए अभी उन से मुलाखात अगले व्लोग में होगी मिलते हैं कल सुबे लेकिन कल सुबे की कहानी अगले व्लोग में अभी के लिए सेटनें से कनेक्टर और स्टे हैपी किप काउंटिं किलोमीटर्स कर दो कर दो